सूखे पर आधारित इस मॉड्यूल में आपका स्वागत है। इस मॉड्यूल के पूरा होने पर आप सूखे की स्थिति को परिभाषित कर पाएँगे, सूखा पड़ने के कारणों को समझा पाएँगे, सूखे के प्रकारों को बता पाएँगे, घर में जल संरक्षण के तरीकों की जानकारी दे पाएँगे, बाहरी जल संरक्षण के तरीकों की जानकारी दे पाएँगे, स्वयंसेवकों की भूमिका स्पष्ट कर पाएँगे। आइए हम पहले सूखे के प्रभाव को समझते हैं। सूखा काफी लंबे वक्त तक वर्षा न होने या उसके पर्याप्त मात्रा में न होने की स्थिति को कहते हैं। इससे गंभीर जलीय असंतुलन की स्थिति पैदा हो सकती है। इस असंतुलन के कारण पानी की कमी होती है, फसलों को नुकसान होता है, जल प्रवाह में कमी आती है और भूजल और मृदा में नमी का स्तर गिर जाता है। सूखे को समझाने का एक और तरीका है। वाष्पीकरण और वाष्पोत्सर्जन प्रक्रिया के कारण मृदा में जमा जल पौधों से होकर वायु में वाष्पित होता है और जब इस प्रक्रिया के लंबे समय तक जारी रहने से वाष्पित जल की मात्रा वर्षा के जल की मात्रा से ज्यादा हो जाती है तो सूखे की स्थिति पैदा होती है। सूखा दुनिया भर के लगभग हर हिस्से में कृषि के लिए सबसे गंभीर भौतिक खतरों में से एक है। आइए समझते हैं कि सूखा क्यों पड़ता है। किसी खास जगह पर वर्षा की मात्रा साल दर साल बदलती रहती है। हालाँकि एक लंबी अवधि में वर्षा की औसत मात्रा लगभग स्थिर रहती है। सूखा औसत से कम वर्षा होने की स्थिति है, जिसके कारण जल संबंधित मुश्किलें सामने आती हैं। आइए वैश्विक स्तर पर सूखे के बारे में जानते हैं। लंबे समय तक तुलनात्मक रूप से शुष्क मौसम के कारण आने वाला सूखा दुनिया भर में विख्यात जलवायु परिवर्तन है। दुनिया भर के ज्यादातर हिस्सों में सूखा जलवायु की समय समय पर दिखने वाली विशेषता है। हालाँकि जलवायु परिवर्तन के कारण नियमित तौर पर आने वाली सूखे की स्थिति अब कहीं ज्यादा गंभीर और ज्यादा अप्रत्याशित हो गई है। पेड़ों के विलय की उम्र डेटिंग पर आधारित अध्ययनों से यह पुष्टि होती है कि जलवायु परिवर्तन से प्रभावित सूखे का संबंध 1900 के दशक जितना पुराना है।
आइए मानवों और पर्यावरण पर सूखे के प्रभावों के बारे में जानते हैं। अधिक जानकारी के लिए हर टैब पर क्लिक करें। सूखे की स्थिति भयावह हो सकती है। इसमें जल स्रोत सूख जाते हैं, फ़सलें बर्बाद हो जाती हैं, मवेशी जानवर मर जाते हैं और मानवों में कुपोषण और खराब स्वास्थ्य की समस्याएँ दुनिया भर में दिखाई देती हैं। सूखे के पर्यावरणीय प्रभावों में मृदा में लवणीयता बढ़ जाती है और भूजल स्तर नीचे चला जाता है। मीठे जल के पारिस्थितिकी तंत्र में प्रदूषण फैल जाता है और जंतुओं की स्थानीय प्रजातियाँ विलुप्त होने लगती हैं। आइए भारत में सूखे की स्थिति पर ध्यान देते हैं। भारत में लगभग अड़सठ प्रतिशत कृषि योग्य भूमि अलग अलग स्तर के सूखे से ग्रस्त है। संपूर्ण क्षेत्रफल के 35 प्रतिशत भाग पर 750 मिमी से 1125 मिमी की वर्षा होती है। ऐसे इलाकों को सूखाग्रस्त इलाका माना जाता है, जबकि 33 प्रतिशत क्षेत्रों में 750 मिमी से भी कम वर्षा होती है। इन इलाकों को गंभीर सूखाग्रस्त इलाका माना जाता है। भारत के पश्चिमी, पूर्वी और मध्य क्षेत्रों जैसे महाराष्ट्र का विदर्भ क्षेत्र, राजस्थान और बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश आदि पर सूखा पड़ने का ज़्यादा जोखिम है। गर्मियों में ज़्यादातर मृत्यु होती है। महाराष्ट्र के विदर्भ क्षेत्र में यह बात खासतौर पर लागू है। सरकार द्वारा तापमान के संबंध में समय समय पर दिशानिर्देश, सलाह और सावधानी के उपाय जारी किए जाते हैं। भारतीय मौसम विभाग सावधानीपूर्ण उपाय अपनाने के लिए संबंधित राज्य या जिलों को मौसम पूर्वानुमान और सलाह जारी करता है। आइए भारत में सूखे के इतिहास पर एक नज़र डालते हैं। अधिक जानकारी के लिए हर इमेज पर क्लिक करें। आइए हम विभिन्न प्रकार के सूखे के बारे में जानते हैं।
सूखे के विभिन्न प्रकार हैं। ये हैं मौसम संबंधी सूखा, कृषि संबंधी सूखा, जलचक्र संबंधी सूखा, सामाजिक आर्थिक सूखा। अधिक जानकारी के लिए हर प्रकार पर क्लिक करें। मौसम संबंधी सूखा तब होता है जब सामान्य वर्षा में काफी अंतराल आता है। इसे सूखे के स्तर और सूखे की अवधि के आधार पर मापा जाता है। कृषि संबंधी सूखा तब होता है जब किसी खास समय फसल की जरूरत के मुताबिक मृदा में पर्याप्त नमी नहीं रहती है। कृषि संबंधी सूखा आमतौर पर मौसम संबंधी सूखे के बाद और जलचक्र संबंधी सूखे से पहले आता है। जलचक्र संबंधी सूखा वर्षा कम होने के कारण जलधाराओं, नदियों और झीलों में पानी की कमी होने से सतही और उपसतही जल की कम आपूर्ति के कारण पड़ता है। सामाजिक आर्थिक सूखा तब होता है जब जल की कमी के कारण लोगों की जिंदगी व्यक्तिगत और सामूहिक तौर पर प्रभावित होने लगती है। आइए सूखे से पहले और उसके दौरान जल संरक्षण विधियों के बारे में जानते हैं। सूखे से निपटने की तैयारी का सबसे अच्छा तरीका जल को संरक्षित करना है। घर के अंदर और बाहर जल संरक्षण को अपनी जीवन शैली का हिस्सा बनाएँ। अधिक जानकारी के लिए हर टैब पर क्लिक करें। पानी को कभी भी नाली में न फेंके अगर उसका कहीं दूसरे काम में इस्तेमाल हो सकता हो। उदाहरण के लिए इस्तेमाल किए गए पानी को घर में लगे पेड़ों या बगीचों के काम में लाया जा सकता है। टपकते नलों को ठीक करें। हर सेकंड गिरने वाली एक बूंद से एक साल में लगभग 2700 गैलन पानी बर्बाद होता है। बहते हुए सभी नलों की जाँच करें और प्लम्बर से इसे ठीक कराएँ। फ्लो रिस्ट्रिक्टर के साथ एरेटर लगाकर घर के सभी नलों की मरम्मत कराएँ। जल को मृदु बनाने वाला सिस्टम लगवाएँ ताकि जल में मौजूद लवणों से आपके नल के पाइप खराब न हो। ऐसे उपकरण चुनें जो कम बिजली और पानी खर्च करते हों। टॉयलेट के लिए छोटी टंकी लगवाएँ जिसमें पुराने मॉडल की तुलना में कम पानी खर्च हो। टॉयलेट बहाने के लिए ज़रूरी पानी की मात्रा को कम करने के लिए सिस्टर्न डिस्प्लेसमेंट डिवाइस लगवाएँ। पानी को हटाने के लिए टंकी में पानी की एक गैलन वाली प्लास्टिक बोतल रखवाएँ।
सुनिश्चित करें कि इससे टंकी के काम करने वाले हिस्सों में कोई रुकावट न आए। अपने शॉवरहेड को बहुत कम पानी बहाने वाले वर्शन से बदलें। नहाने की जगह थोड़ी देर शॉवर लें। अपने दांत मांजते या अपना चेहरा धोते या दाढ़ी बनाते समय पानी को खुला न छोड़े। ऑटोमेटिक डिशवॉशर मशीनों का इस्तेमाल सिर्फ तब करें जब वे पूरी तरह से लोड हों। पानी बचाने के लिए लाइट वॉश सुविधा का इस्तेमाल करें। बेवजह टॉयलेट में पानी न बहाएँ। टिश्यू, कीड़े मकोड़े और अन्य समान कचरे को टॉयलेट में फेंकने की बजाय कचरे के डिब्बे में फेंकें। थालियों को हाथों से धोने के लिए दो बर्तनों में पानी भरें। पहले बर्तन में साबुन का पानी और दूसरे बर्तन में क्लोरीन ब्लीच की कुछ मात्रा वाला साफ पानी रखें। सब्जियों को चलते पानी में धोने की बजाय पानी से भरे तसले में डुबोकर धुलें। पीने के पानी को रेफ्रिजरेटर में रखें। पानी के ठंडा होने तक इंतजार करते समय नल से पानी न बहाते रहें। वॉशिंग मशीन का इस्तेमाल सिर्फ तब करें जब यह पूरी तरह से लोड हो या अपने कपड़ों की संख्या के आधार पर पानी का स्तर सेट करें। समय समय पर अपने वाटर पंप की जांच करें। अगर ऑटोमेटिक पंप पानी इस्तेमाल न होने के दौरान अपने आप चालू और बंद हो जाता है तो हो सकता है कि टैंक से पानी का रिसाव हो रहा हो। स्थानीय पौधे और या सूखा झेलने वाली घासें, जमीन ढकने वाले झाड़ियां और पेड़ लगाए जा सकते हैं। इन पौधों को पनपने के लिए ज्यादा पानी की जरूरत नहीं होती है। पानी की समान जरूरतों वाले पौधों को समूह में लगाएं। छिड़काव को ऐसी दशा में रखें कि पानी बगीचे और झाड़ियों में गिरे, न कि पक्की जमीन पर। पानी के ऐसे खिलौने न खरीदें जिनमें पानी की लगातार जरूरत पड़ती है। पानी की सजावट वाली वस्तुएं जैसे फुवारा न लगाएं, बशर्ते कि उनमें उसी पानी का दोबारा इस्तेमाल न हो रहा हो। जहां भी संभव हो वर्षा के पानी को जमा करें। छिड़काव वाली मशीनों और टाइमिंग डिवाइसों की समय समय पर जांच करें ताकि उनके सही से काम करने की पुष्टि हो सके। बगीचे में सूखा रोकने वाले पौधे लगाए जा सकते हैं। बगीचे के ऐसे इलाकों को कम करें या हटा दें जिनका इस्तेमाल अक्सर नहीं होता है। अपने बगीचे में ज्यादा खाद न डालें। खाद डालने से पौधों को पानी की ज्यादा जरूरत पड़ती है। अपने पेड़ों, झाड़ियों और फूलों के लिए पानी की कम खपत करने वाली जल सिंचाई प्रणाली जैसे ड्रिप इरिगेशन का इस्तेमाल करें।
मृदा में नमी बनाए रखने के लिए पेड़ों और पौधों के आसपास गीली घास का इस्तेमाल करें। गीली घास खरपतवार रोकने में भी मदद करती है, जो कि पौधों से पानी सोखते हैं। मौसम के अनुसार काम करने वाले सिंचाई नियंत्रक या स्मार्ट कंट्रोलर लगवाएँ। ये डिवाइसें मृदा में मौजूद नमी, वर्षा, हवा और वाष्पीकरण और वाष्पोत्सर्जन की दर को ध्यान में रखते हुए अपने आप तय करती हैं कि पानी कब और कितनी बार डाला जाना ज़रूरी है। कॉमर्शियल कार वॉश का इस्तेमाल करें जिसमें पानी को रिसाइकल किया जाता हो। अगर आप अपनी कार धोते हैं तो शट ऑफ नोजल का इस्तेमाल करें जिसमें आपके होस पर पतली धार से छिड़काव करने के हिसाब से बदलाव किया जा सकता है। अपने बगीचे में ज़रूरत से ज़्यादा पानी न डालें और सिर्फ ज़रूरत पर ही पानी डालें। भारी वर्षा होने के बाद दो हफ्तों तक पानी पौधों को पानी देने की ज़रूरत नहीं होती। साल के ज़्यादातर समय में बगीचे को हर सप्ताह सिर्फ एक इंच पानी की ज़रूरत होती है। सॉल प्रोब, फावड़े या बड़े स्क्रूड्राइवर की मदद से मिट्टी की नमी का स्तर जांचें। अगर मिट्टी में अभी भी नमी है तो आपको पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पैर रखने पर घास अपने आप खड़ी हो जाती है तो बगीचे में पानी के छिड़काव की फिलहाल ज़रूरत नहीं है। अगर आपके बगीचे में छिड़काव किया जाना है तो ये सुबह जल्दी या देर शाम को करें, जब तापमान ठंडा होता है। पौधों पर पानी का छिड़काव एक बार में करने की जगह कई छोटे-छोटे अंतराल में करें। इससे बगीचा नमी को बेहतर ढंग से सोख पाता है और पानी फैलने से बच जाता है। स्प्रिंकलर या नलों को खुला न छोड़े। बगीचे के नल से कुछ घंटों में 600 गैलन या ज्यादा पानी बह सकता है। गंभीर सूखे की स्थिति में पेड़ों और बड़ी झाड़ियों को बचाने के लिए घास और लॉन को मरने दिया जा सकता है। आइए अब सूखे की स्थिति में स्वयंसेवकों की भूमिका पर नजर डालते हैं। सूखे के दौरान स्वयंसेवक साफ पानी और खराब नहीं होने वाले खाने के वितरण में मदद कर सकते हैं। किसी एजेंसी के लिए समुदाय के केंद्र बिंदु का काम कर सकते हैं। सरकार की सलाह और चेतावनियों को लोगों तक पहुंचाने में संदेशवाहक की भूमिका निभा सकते हैं। प्रभावित इलाके से लोगों को बाहर निकालने में मदद कर सकते हैं। राहत शिविरों में अलग-अलग तरह की सेवाएं दे सकते हैं। जनसुविधाओं की बहाली में सरकारी एजेंसियों की मदद कर सकते हैं। सरकार सभी प्रकार की सामान्य सेवाओं में स्वयंसेवकों की मदद ले सकती है।
मॉड्यूल में चर्चा किए गए मुख्य बिंदु हैं। सूखा एक लंबी अवधि तक वर्षा के न होने या अपर्याप्त रूप से होने की स्थिति को दर्शाता है। इसके कारण गंभीर जलचक्र या जल असंतुलन की स्थिति पैदा हो सकती है। देश का लगभग अड़सठ परसेंट हिस्सा सूखे से ग्रस्त है। भारत का पश्चिमी, पूर्वी और मध्य हिस्से पर सूखे का जोखिम ज्यादा है। मौसमी, कृषि, जलचक्र और सामाजिक आर्थिक सूखे के चार प्रकार हैं। सूखे से पहले और उसके दौरान पानी का प्रभावी ढंग से संरक्षण किया जाना चाहिए। सूखे के दौरान स्वयंसेवक राहत कैंपों में सेवाएँ दे सकते हैं, लोगों को निकालने में मदद कर सकते हैं, साफ पानी और जल्दी खराब न होने वाले खाने को वितरित कर सकते हैं। अब इस विषय के बारे में आपकी समझ को परखने का समय है। यह एक मूल्यांकन अभ्यास है। हर सवाल के लिए समान अंक तय किए गए हैं। आपको इस टेस्ट में सफल होने के लिए कम से कम साठ फीसदी अंक लाना जरूरी है। सवालों को ध्यान से पढ़ें और उचित विकल्पों को चुनें। बधाई हो, आपने सूखा पड़ना मॉड्यूल सफलतापूर्वक पूरा कर लिया है। आप वापस जा सकते हैं और ऐसी किसी भी चीज़ की जांच कर सकते हैं जिसके बारे में आप अनिश्चित हैं।